याईज अगर आप Revit में Underlay Object को Select करना चाहते हैं तो आप कैसे select कर सकते हैं सबसे पहले समझते हैं Underlay Object होते क्या है जैसे अगर आप Level 1 पह जाओगे तो आप देखोंगे यह plan आपका बना हूँ और Level 2 पह जाओगे तो side वाली boundary बनी हुए बट यह जो ये वाली walls है ये वाली Level 1 क जो आपको यहां पे faded हो के नजर आ रही हैं तो इनको हम बोलते हैं अंडर ले उबक्ट तो हम लेवल 2 से उब्डेक्ट को स्लेक नहीं कर सकते और अगर अब एक को करना है लेवल 2 से इन अब्जेक्ट सकते हैं अगर आप ऐसी वीडियो और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें